So hello everyone, firstly I welcome you all to my channel Study with Bishu. तो आज के इस video lecture में हम लोग का जो CBSE के द्वारा सैंपल पेपर आया है पेंटिंग के लिए क्लास 12 या फिर कह लो फाइन आर्ट्स क्लास 12 के लिए, उसको हम लोग देखेंगे। तो यहाँ पर lecture को स्टार्ट करने से पहले ही मैं एक दो चीज क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पर आप लोग ये पेंटिंग, फाइन आर्ट्स ये सब चीज में अगर कंफ्यूज अभी भी हो रहे हो तो मेरा इस पे video lecture ऑलरेडी आया है। सिंपली आप लोग मेरे चैनल पे जाओ, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओ, वहां पे प्लेलिस्ट बना हुआ है इस सेशन का, उसमें सीरीज वाइज थंबनेल पे ही आपको एक दो तीन ऐसे नंबरिंग दिख जाएगा। बेसिकली उस पूरे प्लेलिस्ट को आपको सीरीज वाइज देखते चलना है, सारा चीज क्लियर हो जाएगा। तो बेसिकली आपको फाइन आर्ट्स में टोटल चार सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं। पहला होता है पेंटिंग, दूसरा होता है ग्राफिक्स, तीसरा होता है स्कल्पचर और चौथा होता है कमर्शियल आर्ट या फिर कह लो अप्लाइड आर्ट। चारों का सिलेबस जो है सेम है, चारों में सारा चारों में सेम चीज को पढ़ना है। लेकिन सैंपल पेपर की बात की जाए ना तो वो चारों के लिए CBSE अलग अलग रिलीज करता है। तो हम लोग वहां video lecture में तो चारों का सिलेबस कंप्लीट एक साथ कर रहे हैं, लेकिन सैंपल पेपर में आप लोग सोच रहे होंगे कि भैया ये सिर्फ पेंटिंग का ही क्यों बना रहे हैं। तो देखो, मोस्ट ऑफ the student का सब्जेक्ट जो है स्कूल बाय डिफॉल्ट पेंटिंग ही दे देता है, और जिनका नहीं पता है वो लोग पता भी कर सकते हैं। ऐसे इसका कोड होता है जीरो फोर नाइन। तो इसका हम लोग जो है सैंपल पेपर का सॉल्यूशन या फिर कह लो एनालिसिस करेंगे। एनालिसिस क्यों डिटेल में करेंगे, इससे हम लोग को पता चलेगा कि एग्जाम में आपका क्वेश्चन पैटर्न क्या होगा, क्योंकि इसी तरह सेम क्वेश्चन आपका सेम पैटर्न पे जो है एग्जाम में भी आएगा। तो इस पे हम लोग एनालिसिस करेंगे कि किस चैप्टर से कहां से क्वेश्चन लिया गया है, कौन चैप्टर का कौन टॉपिक ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे स्टूडेंट का ये भी क्वेश्चन होता है, तो उनके लिए Video lecture ज्यादा बेनिफिशियल होगा। ये जो एनालिसिस है, मतलब किस चैप्टर से क्या उठाया गया, कौन चैप्टर में क्या जरूरी है, इसको हम लोग वीडियो के लास्ट में देखेंगे। और बाकी यहाँ पर मैं बता दूं तो ये जो सैंपल पेपर है, अगर आप लोग ऑफिशियली देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां पे पूरा क्लास ट्वेल्व का सैंपल पेपर है और उसके बगल में मार्किंग स्कीम भी है। तो आप लोग उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूं, वहां से आप लोग CBSE का ऑफिशियल साइट पे चले जाओगे, वहां से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। और जो लोग मेरे चैनल पे ये पहला Video lecture देख रहे हैं तो मैं उनको बता दूं, आप लोग मेरे चैनल से भी अपना फाइन आर्ट्स का सिलेबस कंप्लीट कर सकते हो। और प्रीवियस ईयर का मेरा स्टूडेंट का मार्कशीट का भी वीडियो मैंने वो प्लेलिस्ट में डाला है, नाइनटी नाइन, नाइनटी फाइव आया है, आप लोग देख लो। ट्रस्ट है तब जाके मुझसे पढ़ना, because वहां पे मैंने मार्कशीट का प्रूफ के साथ डाला है। मैं जो भी यहाँ पर पढ़ाता हूँ lecture में वो एनसीईआरटी बेस्ड होता है, ठीक है। साथ में कुछ एक्सटर्नल सोर्स पे एकदम लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग होता है। साथ में नोट्स और लाइव क्लास के लिए भी मैं एक फैसिलिटी आप लोग के लिए लाने वाला हूँ, जहां आप लोग वन टू वन मुझसे पढ़ पाओगे, ठीक है। साथ में जो है सारा चीज सिंपल और इजी लैंग्वेज में मैं यहाँ पे पढ़ाने का आपको कोशिश करूंगा। वैसे ये सब चीज तो मेरा Introduction हो गया। अब चलिए यहाँ से हम लोग फाइनली सैंपल पेपर देखते हैं, उसके बाद में उसका एनालिसिस भी कर लेंगे।
सो सब्जेक्ट हो गया हम लोग का पेंटिंग और कोड हो गया हम लोग का जीरो फोर नाइन। फाइन आर्ट्स हम लोग का सब्जेक्ट के अंदर ही सब आता है। सैंपल क्वेश्चन पेपर है क्लास ट्वेल्व के लिए, सेशन दो हज़ार बाईस से तेईस। टोटल मार्क्स जो है वो तीस नंबर का, और जानते ही होंगे प्रैक्टिकल जो है वो आप लोग का सेवेंटी मार्क्स का होता है। प्रैक्टिकल में भी बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है, तो मोस्ट ऑफ द स्कूल से ही आप लोग को कांटेक्ट करना पड़ता है, स्कूल वाले ही इसके लिए प्रॉपर आपको गाइडेंस देंगे। बेसिकली सारे कॉमन मेथड की बात की जाए तो सारे स्कूल में होता है। तो एक आपको पेंटिंग का फाइल लेता है लोग, जो घर से आप लोगों को बनाना होता है, कुछ थ्योरी पर्सन होता है, लिखना होता है, वो ले जाना होता है। दूसरा, जब वहाँ स्कूल में इसके एग्जाम के दिन जाइएगा, मतलब प्रैक्टिकल के दिन, तो वहाँ पे कुछ आपको पेंटिंग्स को बनवाया जाएगा। और तीसरा आपका वाइबा होगा, ठीक है। सिंपली इसी से सिलेबस से आपका क्वेश्चन आएगा। तो ये चीज हो गया। उसके बाद इस जब आपका पेपर होगा एग्जाम में तो दो घंटा आपको समय मिलेगा, लेकिन ये बहुत ज्यादा समय होता है, हार्डली एक घंटा, मैक्सिमम एक घंटा तीस मिनट में आप लोग अपना सारा पेपर कर लोगे। प्रीवियस ईयर का मैंने अपने स्टूडेंट को दस से बीस हजार स्टूडेंट को पढ़ाया, मोस्ट ऑफ द का ninety five, ninety, ninety nine तो मैक्सिमम स्टूडेंट का आया है। मैंने पिछले वीडियो में ही बताया था, आप लोग डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है, वहां से चेकआउट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग यहाँ पर अब जनरल इंस्ट्रक्शन देख लेते हैं कि मतलब सेक्शन वाइज में क्वेश्चन हम लोग का डिवाइड होता है, तो कौन सेक्शन में कितना मार्क्स का क्वेश्चन आता है। तो सेक्शन वन की बात की जाए तो इसमें जो है जितना भी क्वेश्चन दिया है सारा ऑब्जेक्टिव है और एक एक नंबर का क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन को आप लोग को अटेम्प्ट करना है। उसके बाद सेक्शन बी में जो है इसमें भी सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है और दो मार्क्स का जो है एक क्वेश्चन होगा, और ऑलमोस्ट इसको आप लोग सौ वर्ड्स में अपने वर्ड्स में लिखोगे आंसर इसका, ठीक है। उसके बाद सेक्शन सी की बात की जाए, इसमें टोटल तीन क्वेश्चन होंगे, लेकिन दो क्वेश्चन को सिर्फ आपको अटेम्प्ट करना है और एक क्वेश्चन जो है वो होगा छह मार्क्स का, और इसको मोटा मोटी आप लोग समझ लो दो सौ वर्ड्स में आप लोग को लिखना है। ऐसा वर्ड्स लिमिट कोई ज्यादा मैटर नहीं करता है, जब आप लोग लिखोगे तो हमको लगता है दो तीन सौ वर्ड्स तो आप लोग बिना गिने ही टच कर दीजिएगा, तो उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए यहाँ से अब हम लोग अपना क्वेश्चन वाइज देखते हैं, सेक्शन वाइज क्वेश्चन देखते हैं। तो सेक्शन वन, ठीक है, चलिए ऑब्जेक्टिव टाइप है, क्वेश्चन वन का ए हो गया हम लोग का। तो चलिए इसको देखते हैं। पहला ही क्वेश्चन है, where did the miniature style originate in Rajasthan and kept its originality till the last. मैंने Rajasthani school of miniature painting में पढ़ाया था, मेवाड़ में जो है राजस्थानी स्कूल जो है फर्स्टली स्टार्ट हुआ और लास्ट तक मतलब यहाँ पे ओरिजिनलिटी ला, मतलब ऑर्डर स्कूल का इस पे इन्फ्लुएंस नहीं रहा था। इसका रीजन भी मैंने बताया था कि पूरा जो है राजस्थान अफेक्टेड हो गया था मुगल के अटैक के कारण, लेकिन ये जो मेवाड़ है इसको लास्ट तक मुगल कंट्रोल में नहीं लिया। दैट्स वाई यहाँ पर फर्स्टली जो है राजस्थानी स्टाइल का मिनिएचर पेंटिंग ओरिजिनेट हुआ और लेटर ऑन डेवलप किया और यहाँ पर मुगल का भी इन्फ्लुएंस नहीं आया था, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग का question number B, the miniature painting with the subject matter of Baramasa are based on. तो ये भी राजस्थानी स्कूल से आपका क्वेश्चन आता है। मैंने वहां पे बार बार रिपीट किया है कि राजस्थानी स्कूल में जो है राजस्थानी पेंटिंग जो है बहुत ज्यादा पेंटिंग जो है बारामासा पे पेंट किया गया। अब ये पूछ रहा है मतलब इसका क्या सब्जेक्ट मैटर होता था। तो सिंपल आंसर है इसका, ये ट्वेल्व मंथ से रिलेटेड था। देखो ऑप्शन में कितना कंफ्यूजिंग चीज दिया है, twelve state, twelve rulers, twelve kind of food, तो नहीं, ट्वेल्व मंथ से बेसिकली रिलेटेड जो सीजनल चेंज होता था उस पर पेंटिंग को बनाया जाता था। और बारह मासा आप लोग को याद भी होगा अच्छे से इस चीज। उसके बाद हम लोग का है क्वेश्चन नंबर सी, Pahari painting was mainly influence by. तो पहाड़ी पेंटिंग जो है उस पर मतलब क्या चीज का इन्फ्लुएंस था, किस ऑर्डर स्कूल्स का, तो इसका भी आंसर एकदम इजी है, मुगल और राजस्थानी का, बाकी ये तीनों का इन्फ्लुएंस नहीं था। ठीक, क्यों था, तो मुगल कोर्ट में जब आर्ट बैन हो गया, औरंगजेब हेट करता था म्यूजिक आर्ट से, तो यहाँ के कोर्ट के जो आर्टिस्ट है मुगल के वो आ गए पहाड़ी एरिया में, और कुछ वहाँ पे राजस्थानी भी पेंटर्स हैं, तो इन दोनों ने मिक्स वगैरह करके अपना अपना स्टाइल मेनली ओरिजिनेट किया था पहाड़ी स्कूल ऑफ मिनिएचर पेंटिंग। तो बेसिकली इसी कारण की वजह से जो है मुगल और राजस्थानी का इन्फ्लुएंस पहाड़ी पेंटिंग्स पे देखा जाता है। उसके बाद हम लोग का है question number D, in which script the text on the top of painting falcon on a bird rest written. ये पेंटिंग जो है मुगल स्कूल से बिलोंग करता है, और मैंने जब ये पढ़ाया था तो उसमें अच्छे से ये चीज आप लोग को बताया हुआ था। पेंटिंग के ऊपर कुछ कैलीग्राफी वर्क है, कैलीग्राफी वर्क यानी हाथ से कुछ आर्टिस्ट ने लिखा हुआ है, तो वो जो है वो देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखा गया है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए फर्स्ट जो है वो हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट हम लोग का question number E, in the compositional arrangement of marriage procession of Dara Shikoh how are the element women placed. मतलब एनिमल और वोमेन को कैसे उस पेंटिंग में दिखाया गया या फिर रखा गया, ठीक है। तो ये मैरिज प्रोसेशन ऑफ दारा शिकोह जो है ये आप लोग के मुगल स्कूल का पेंटिंग है, मुगल एक पेंटिंग है। तो इसमें पेंटिंग जब मैं पढ़ाया था तो उसमें स्टार्टिंग में ही बताया था वोमेन को जो है एलिफेंट पर बैठे हुए दिखाया गया है, तो इसका आंसर जो ऑप्शन ए जो है फर्स्ट जो है आंसर वो हो जाएगा राइट। उसके बाद हम लोग का है question number F, in which style side locks are important part of women beauty. देखो ये कितना इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मैंने बताया था, और जब Rajasthani school of miniature painting उसके सब स्कूल किशनगढ़ में मैंने पढ़ाया था। पहला बात तो यहाँ पर इससे भी आप लोग समझ सकते हो वोमेन्स ब्यूटी की बात हो रही है तो किशनगढ़ ही होगा। लेकिन वहां पर मैंने जब राधा बनी थी उसका उस सब स्कूल के अंदर पेंटिंग किया गया था तो उसमें पेंटिंग में राधा के बाल के बारे में मैंने बताया था कि कर्ली लॉक ऑफ हेयर यानी हेयर का जो गुच्छा है वो गाल तक लटकता है, तो वही यहाँ पर देखो यहाँ पर लिखा गया है साइड लॉक्स, मतलब साइड में जो बाल का गुच्छा लटकता है वो उसी के बारे में बेसिकली। तो इसका भी आंसर हो जाएगा आपका किशनगढ़ स्टाइल, ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री। उसके बाद है हम लोग का next question, question number G, in the painting Kabir and Raidas has which kind of colour scheme. देखो यहाँ पर थोड़ा सा ये क्वेश्चन जो है ना आप लोग बोल सकते हो ये एनसीईआरटी में ये मेंशन नहीं है, और प्रीवियस ईयर जो मैंने video lecture बनाया है उसमें भी मैंने ये मेंशन नहीं किया because NCERT में भी मेंशन नहीं था, ठीक है। तो इस बार ना जो मार्किंग स्कीम आए उसमें इसका आंसर जो है मोनोक्रोम बताया गया, मतलब मोनोक्रोम का मतलब होता है एक ही कलर का डिफरेंट डिफरेंट शेड यूज करना, ठीक है। तो इसका आंसर ये होगा। और मैं जो नया सीरीज स्टार्ट किया हूँ आप लोग जानते ही होंगे, इस ईयर के लिए भी मैंने कुछ थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत चेंज करके आ, आ, नया Video lecture ला रहा हूं, तो उसमें मैं इसको ऐड कर दूंगा, उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। चलिए तो इसी के साथ हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन अब अपना देख लेते हैं। सो नेक्स्ट हम लोग का है question number H, before miniature painting the manuscript paintings were done on. तो ये क्वेश्चन जो है मेरे Introduction एंड बेसिक वाले Video lecture से आ गया, ठीक है। फाइनली तो इसमें पूछा जा रहा है कि मिनिएचर पेंटिंग के जो पहले जो मैन्युस्क्रिप्ट जो किया जाता था उसका पेंटिंग जो है क्या चीज पे बनाया जाता था। तो मैंने वहां पे पढ़ाया था पाम लीफ पे, तो आपका पाम लीफ जो हो जाएगा राइट आंसर, यानी कि ऑप्शन जो फर्स्ट है वो होगा आपका राइट आंसर। तो यहाँ पर दैट्स ऑल सेक्शन ए हम लोग का कंप्लीट होता है। अब हम लोग सेक्शन बी के ओर चलते हैं, ठीक है। ये जो है आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन हो जाएगा और पिछला वाला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था। इसमें जो है हम लोग पहला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर टू। इसमें क्या पूछ रहा है, तो the extreme devotion of the disciple towards his mentor या फिर कह लो टीचर या फिर कह लो गुरु is very scared and goes beyond the boundaries and boundaries of greed and monetary gains, ठीक है। और इसके बाद आगे क्या कहता है, तो ये मतलब समझो एक बेसिकली आपको एक सब्जेक्ट मैटर या फिर हिंट्स दे दिया पेंटिंग का। उसके बाद क्या कर रहा है, ये जो है इसको आप आइडेंटिफाई करो इस पेंटिंग को और इसके बारे में लिखो। और ये जो पेंटिंग है यहाँ पर एक और हिंट दे रहा है, ये डेक्कन स्कूल से है जिसमें कि ये फीचर को दिखाया गया, ठीक है। तो देखो अब डेक्कन स्कूल की बात की जाए तो उसमें क्या कौन पेंटिंग है आपका, चांद बीबी प्लेइंग पोलो और हजरत निजामुद्दीन औलिया और आमिर खुसरो। तो चांद बीबी प्लेइंग प्लेइंग पोलो में कोई टीचर इस सब का रिलेशन नहीं है, सिंपली वहां पे प्रिंसेस जो है वो पोलो गेम खेली है। वही आमिर खुसरो वाला में जो है उनका डेसिपल जो है उनके बगल में बैठा हुआ है और आमिर खुसरो को दिखाया गया उनके साथ। तो बेसिकली ये आपका पेंटिंग हो जाएगा हजरत निजामुद्दीन औलिया एंड आमिर खुसरो। तो बेसिकली इसको आप लोग पॉइंट वाइज लिखोगे, पेंटिंग का हेडिंग डालोगे, उसके नीचे जैसे मैं Video lecture में पढ़ाता हूँ उसके नीचे उसका सब स्कूल, उसके आर्टिस्ट, पीरियड, कर्टिसी या फिर कलेक्शन कहाँ है, नेशनल म्यूजियम न्यू दिल्ली या फिर कहाँ है जो भी, उसके बाद नीचे लिखोगे आप उसका डिस्क्रिप्शन या फिर एप्रिसिएशन करो और उसमें उस पेंटिंग के बारे में पूरा चीज आप लोग डिस्क्राइब करोगे अपने लैंग्वेज में। तो दैट्स ऑल, ये आपका हो जाएगा। उसका अगर ये किसी को नहीं समझ में आता है तो और में एक और है, दोनों में से कोई एक भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या बोल रहा है, the prosperous and culturally refined Deccan school was successful in representing women as a great sport person. यहाँ देखो आ ही गया चांद बीबी प्लेइंग का, उसमें एक एक पेंटिंग है जिसमें चांद बीबी प्लेइंग को पोलो खेलते हुए वहां पर प्रिंसेसेस को दिखाया गया है, तो वहां पर स्पोर्ट्स पर्सन को दिखा रहा है, मतलब वोमेन को वोमेन एज ए वोमेन को स्पोर्ट्स पर्सन दिखाया जा रहा है तो उसके बारे में बोल रहा है। तो इसमें बोल रहा है पहले तो आइडेंटिफाई करो तो सीधे हो जाएगा चांद भी प्लेइंग पोलो, और उसके बारे में पेंटिंग के बारे में डिस्क्राइब कर दो, ठीक है। उसमें थोड़ा सा ये भी ऐड कर देना वोमेन एम्पावरमेंट, जैसे कि उसमें ये चीज़ दिखाता है कि उस समय के टाइम में भी जो है वोमेन्स को इंपॉर्टेंस दिया जाता था, बाहर जाके उनको स्पोर्ट्स एक्टिविटी को खेलने का मौका दिया जाता था। डिस्क्रिप्शन में एक दो लाइन ये अपने से भी ऐड कर सकते हो। और सेम इसको भी हेडिंग डालना, पेंटिंग का नाम, आर्टिस्ट, पीरियड, सब स्कूल और उसका डिस्क्रिप्शन, इस तरह से ऐड करके अपने लैंग्वेज में लिखना, तो ज्यादा मार्क्स आपको मिलेगा। ठीक, सो नेक्स्ट हम लोग का है question number three, the two famous artist and brothers Manaku and Nainsukh contributed immensely to the maneuvering folk to refine style in Pahari school. यहाँ पर पहाड़ी स्कूल के ये दोनों आर्टिस्ट हैं, इनके बारे में थोड़ा सा इनका कंट्रीब्यूशन बताया जा रहा है। उसके बाद क्या कह रहा है, write in your own words how they were successful in depicting the supreme god Krishna as a friend and common person who takes care of his all friends and family with reference to any one of below the mention paintings. अब देखो बेसिकली इस स्कूल से दो पेंटिंग्स है, कृष्णा विथ गोपी और एक है Nand Yashoda and Krishna with kinsman going to Vrindavan. अब इन पेंटिंग को इस पॉइंट्स के अकॉर्डिंग आपको अपने भाषा में लिखना है, मतलब इसमें कैसे जो है कृष्णा भगवान तो एक लॉर्ड हैं, गॉड हैं, उनको गोपी यानी कि आम पर्सन के साथ दिखाया जा रहा है, उनके दोस्ती को वहां पर कृष्ण लीला को डिपिक्ट किया गया है। तो बेसिकली इसमें भी उस आर्ट वर्क को जो है वो दिखाना है, मतलब उसमें कृष्ण ये भी चीज आपको दिखाना होगा, जैसे मार्किंग स्कीम में दिया हुआ है कि वो पीताम पीताम्बर ड्रेस में है, मतलब येलो कलर का धोती पहने, क्या पहने हैं, मतलब बेसिकली इसको भी आप लोग पेंटिंग का हेडिंग डालोगे, उसके बाद जो है जो भी उसका चीज होता है, डिस्क्रिप्शन होता है, सब स्कूल होता है, ये सारा चीज लिखोगे। सेम इसमें भी नंद यशोदा एंड कृष्णा में भी जी सेम इसी तरह चीज आप लोग करोगे, ठीक है। पेंटिंग का पहले हेडिंग वगैरह डालोगे और इन सब पॉइंट को मेंशन करके, मतलब लिखना तो वही चीज है डिस्क्रिप्शन ही, लेकिन इस सब में से कुछ कुछ पॉइंट्स को आप लोग वहां पे हाईलाइट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर के ओर हम लोग बढ़ते हैं अपना। So unity is strength. All men are wrestling with nature, rendering the importance of human labour in nation building. ये थोड़ा सा ये एक स्कल्पचर का बात हो रहा है और उस स्कल्पचर का नाम है, आप लोग पढ़ोगे तो ये आंसर जैसे मैं कर पा रहा हूँ आप भी लोग कर पाओगे। ट्रिम्फ ऑफ लेबर की बात हो रही है, जहां पे जो है बहुत सारे जो लेबर हैं कोई चीज को खींचते हुए दिखाई दे रहे हैं, मतलब उनका हेवी लेबर दिख रहा है और वो सारे लोग एक साथ हैं, तो उसमें यूनिटी की भी बात की जा रही है, मतलब यूनिटी के साथ वो लोग सारे चीज एक चीज को पुल अप कर रहे हैं। तो इसमें क्या बोल रहा है, describe the Artifact based on its composition and technique. मतलब देखो आर्टिफैक्ट मतलब देखो इस आ, ये जो मतलब स्कल्पचर है ना, सेम उसी तरह हेडिंग डालोगे आप लोग पहले, उसके जो स्कल्पटर यानी कि जो उसके बनाने वाले थे उनका नाम डालोगे, जो भी चीज़ है मटेरियल क्या यूज हुआ है, मतलब टेक्निक यानी ब्रोंज जो भी चीज़ यूज हुआ है वो सारा चीज़ आप लोग ऐड करोगे और उसके बाद इसका डिस्क्रिप्शन बेसिकली लिख दोगे। उसके बाद इसी में अगर ये नहीं आता है आपको तो और करके भी एक क्वेश्चन है, throw light on the graphic print included in, uh, in your course of uh, study which represents the pain and agony of a female who is left alone surrounded with poverty, describe print based on the aesthetics parameters। ये बेसिकली बात हो रही है, इतना ही चीज आप लोग पढ़ के आप लोग समझ गए होंगे कौन ग्राफिक प्रिंट्स में जो है ये चीज को दिखाया गया, पुवर्टी को दिखाया गया है, फीमेल को दिखाया गया। तो ऑफ वॉल्स की बात हो रही है और ऑफ वॉल्स को जो है आपको डिस्क्राइब करना है, उसमें क्या क्या चीज मतलब वो ग्राफिक प्रिंट में दिखाया गया। तो बेसिकली वो चीज को आपको यहाँ डिस्क्राइब करना है। तो I hope आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे और काफी इजी है। और प्रीवियस ईयर का भी मेरा Video lecture जो देख रहे हैं उनके लिए, उनसे भी सारा क्वेश्चन बन जाएगा और नया इस ईयर का जो मैं Video lecture लाया हूँ वो लोग देख रहे हैं तो उनके लिए तो और अच्छा है कि थोड़ा सा उन लोग को एडिशन और कुछ सब कॉन्टेंट मिल रहा है जो कि इस बार मैंने थोड़ा ज्यादा ऐड किया हुआ है। तो चलिए इसी के साथ हम लोग अपना नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम लोग का question number five, identify and appreciate the emotion which are dominant in the artworks made by the artist mentioned below and a special reference to the application of colors and technique। वही बात की जा रही है, मीडियम जो मैं आपको पढ़ाया हूँ, जो है टेक्निक मैंने बताया इस पेंटिंग का, मतलब जैसे टेम्परा बताया था राजस्थानी में, मतलब वो सारा चीज़ को तो ये कैनवास पे बेसिकली बनाया गया, वो सारा चीज़ आपको यहाँ पर मतलब पेंटिंग का हेडिंग डालना होगा, उसके बाद उसका जो मीडियम है वो, उसका टेक्निक, उसका सब स्कूल, मतलब ये सारे चीज़ का आपको मेंशन करना होगा। तो पहले क्वेश्चन में बोल रहा है कि ये जो राजा रवि वर्मा पहले बताओ तो कौन पेंटिंग बनाए थे, ठीक है। तो ये जो है बनाए थे आपका Rama vanquishing the pride of ocean. उस पेंटिंग में जो है कौन इमोशन, यहाँ पर इमोशन ना पूछ रहा है, तो वहां पे जो है उनको दिखाया जा रहा है कि राम जी जो है ना बहुत गुस्सा है समुद्र देवता पे और तीर मार के मतलब वहां के पानी को सुखाने वाले हैं, तो उनके एंगर इमोशन को दिखाया गया। तो मतलब बेसिकली उसी के रेफरेंस में जो है पूरा चीज आपको यहाँ पर पेंटिंग को ही बेसिकली ओवरऑल डिस्क्राइब कर देना है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद फिर ये नहीं, राजा रवि वर्मा का आपको मान लो आर्ट वर्क नहीं याद आ रहा है तो अभिनवनाथ टैगोर, तो ये जो है काफी एक इमोशनल पेंटिंग जो है जर्नी इंड दिखाया, जिसमें जो है एक ऊंट को दिखाया गया है, कैमल को दिखाया गया है, कैसे जो है वो अपने अपने आखिरी सांस तक भी जो है फिर से उठना चाहता है और अपने जो पीठ पे जो बर्डन लेके चल रहा है उसको पूरा करना चाहता है, अपने मतलब उसके मालिक के तरफ उसका लॉयल्टी भी दिखाया गया। तो मतलब यहाँ पे जो काफी हार्ट फीलिंग इमोशन को दिखाया गया है एक कैमल के। तो ये बेसिकली इस पेंटिंग में भी सेम चीज आप लोग हेडिंग डालोगे, पेंटिंग का, सॉरी यहाँ पेंटिंग है, ये पेंटिंग का नाम, आर्टिस्ट का नाम, मीडियम, टेक्निक, कलेक्शन और उसके बाद उसके बाद जो भी मतलब डिस्क्रिप्शन है वो डिस्क्राइब करोगे, ठीक है। तो I hope आपको ये सारा चीज समझ में आ रहा होगा। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number six, the love of mother towards the child and the compassion and care felt by the child is successfully shown in the following paintings. Mother and child में भी जो है माँ का प्यार दिखाया गया और मदर टेरेसा में भी जो है माँ का प्यार उनके बच्चे की ओर तरफ दिखाया गया। दोनों पेंटिंग में दिखाया गया। अब दोनों में से जो आपको याद होगा उस पर लिखना। अब इसमें क्या करना है, justify this statement by describing any one painting given below on the basis of its compositional arrangement. तो देखो मदर एंड चाइल्ड में भी सेम चीज दिखाया गया और मदर टेरेसा में भी सेम चीज दिखाया गया। तो मतलब पेंट आप लोग सिंपली इसका पेंटिंग का भी हेडिंग डालोगे, आर्टिस्ट डालोगे, जो भी चीज है ये सारा चीज आप लोग मेंशन करते चलोगे यहाँ पर। और मेंशन करने के बाद जो है ना, इसमें तो बेसिकली सब स्कूल की बात ही नहीं आती है। जब आप लोग डिस्क्रिप्शन लिखोगे ना तो डिस्क्रिप्शन में जो है ना ये सारा वर्ड का थोड़ा आप लोग यूज करोगे। पहला बात तो ये जो मदर एंड चाइल्ड है, जैसे इसमें अर्थी कलर का यूज हुआ है, कैसे अपने गोद में ली हुई है एक हाथ से, वो सारा चीज आप लोग लिख सकते हो। वही बात की जाए मदर टेरेसा में तो कैसे वो एक हाथ से फैलाई हुई है, उनपे एक बच्चा जो है वो लेटा हुआ है उनके लैप में। तो ये सारा चीज मतलब बेसिकली ये जो ऊपर आप लोग को पॉइंट्स दिया है ना, ये पॉइंट को ध्यान में रखते हुए आप लोग उसको आंसर को लिखिएगा। और साथ में मैं डिस्क्रिप्शन में ये सैंपल पेपर मार्किंग स्कीम का लिंक दिया हूं, उस मार्किंग स्कीम में जो है ना इसके आंसर में क्या क्या पॉइंट लिखना है वहां मेंशन है, तो वो डाउनलोड करके आप लोग सैंपल पेपर के साथ साथ उसको जरूर एक बार देखते चलिएगा। वैसे मैं यहाँ पे वो चीज कवर अप कर ही रहा हूं। तो चलिए इसी के साथ हम लोग अपना नेक्स्ट अपना क्वेश्चन देख लेते हैं। सो, अब हम लोग सेक्शन बी को कंप्लीट करके सेक्शन सी की ओर आते हैं और यहाँ पर एक भी क्वेश्चन जो है वो होगा आपका सिक्स मार्क का। इसमें से जो है तीन क्वेश्चन आपको दिए होंगे, सिर्फ दो क्वेश्चन जो है वो आपको बनाना है। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, मैंने बताया था दो वर्ड्स में आप लोग को आंसर लिखना होगा आपको, ठीक है। तो पहला देख लेते हैं, इसमें ए जो है क्वेश्चन उसमें क्या बोल रहा है, तो Rajasthani school of miniature painting have successfully showcase the friendship and respect toward the animal by men and women. मतलब इसमें जो राजस्थानी स्कूल का जो पेंटिंग्स था मिनिएचर पेंटिंग, वो जो सक्सेसफुली जो है एक एनिमल और एक जो मेन वोमेन होता है या ह्यूमंस होता है उसके रिलेशन को मतलब फ्रेंडशिप को या फिर रिस्पेक्ट को है वो दिखाता है। तो इसमें क्या करने को बोल रहा है, from your course of study identify and explain any one painting having this as its subject matter and support your answer with your reference to। मतलब इन इन पॉइंट को जो है मेंशन करते हुए उस आर्ट वर्क के बारे में डिस्क्राइब करना है। तो पहला तो मरु रागनी पेंटिंग है, उसको भी आप लोग देख सकते हो कैसे जो है राजा रानी जो उसके ऊपर बैठा है तो उसको राजा रानी के स्टेटस के अकॉर्डिंग जो है उसको डेकोरेट किया गया है, उसके आगे जो है एक उनका अटेंडेंट जो है उसको लेके जा रहा है। तो मतलब यहाँ पर क्या दिखा रहा है, एनिमल उनका सवारी बन रहा है। तो ये भी एक ये पेंटिंग हो सकता है। या फिर चांद बीबी प्लेइंग पोलो में भी जो है, चांद बीबी नहीं सॉरी चौगन प्लेयर, इसमें वो डेकन का पेंटिंग है। चौगन प्लेयर में भी जो है घोड़ा पे बैठे हुए प्रिंसेसेस को और उनके कंपेनियंस को दिखाया गया है। तो यहाँ पर भी उनके फ्रेंडशिप को दिखा रहा है कि उनके कमांड में है, गेम खेल रहा है लोग लोग हॉर्स पे बैठ के। तो पहला इसमें जो है ना, मान लो अगर हम लोग लेट्स से हम लोग मरु रागनी चूज कर लिए तो पहला तो पेंटिंग का नाम हो गया मरु रागनी और उसके आर्टिस्ट जो है उनका नाम लिख दिया जाएगा। उसके बाद कौन सब्जेक्ट सब स्कूल से आता है तो मेवाड़, मीडियम और टेक्निक तो tempera, water colour on paper, subject matter तो मरु रागनी जो है एक राजस्थान का फेमस लव स्टोरी है, प्रिंस किंग धोला और मारू, प्रिंसेस मारू यानी क्वीन मारू पे बेस, जो कि भागते हुए इस पेंटिंग में दिखाए गए हैं बहुत सारा उनको। ये मैं बेसिकली video lecture में बताऊं, यहाँ क्या ही एक्सप्लेन करूँ। और उसके बाद कंपोजिशनल अरेंजमेंट मतलब उस पेंटिंग में उन चीज को कैसे कैसे रिप्रेजेंट किया गया है वो चीज, मतलब ओवरऑल डिस्क्रिप्शन। तो इन इन पॉइंट को आप लोग मेंशन करते हुए लिख सकते हो। जैसे नेम में लिख दोगे पेंटिंग का, आर्टिस्ट का नाम, उसका सब्जेक्ट मैटर थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दोगे, सब स्कूल का नाम लिख दोगे, मीडियम टेक्निक लिख दोगे, उसके बाद आखिरी टॉपिक डिस्क्रिप्शन अपने लैंग्वेज में लिख दोगे, ठीक है। तो ये हो गया हम लोग का। या फिर ऑर्डर पेंटिंग उसी तरह से हम चौगन प्लेयर के भी रेफरेंस में लिख सकते हो आप लोग, सेम चीज। ये देखो लॉन्ग कहने को है लेकिन सबसे इजी क्वेश्चन यही है। छह नंबर यहाँ पर आसानी से आपका ग्रैब हो जाएगा। पॉइंट वाइज आप लोग लिखना, उसी तरह सेम नेम लिखना, उसके बाद आर्टिस्ट लिखना, एकदम जैसे मैं video lecture में पढ़ाया हूँ सेम उसी तरह लिखना आप लोग, ठीक है। नंबर आपको गारंटीड मिलेगा। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट जो आखिरी क्वेश्चन है उनको देख लेते हैं। सो नेक्स्ट हम लोग का है बी नंबर, ठीक है, और यहाँ पर एक सी है, मतलब तीन टोटल है, इनमें से कोई दो आप लोग को लिखना होगा, ठीक है। तो we see that the artist of miniature school of Mughal and provisional period were skilled in making paintings which depicted too many figures in one painting, complemented by main figure, given due importance and stands uh, out amidst and crowd around it. Identify any one relevant painting from Mughal or provisional period from your course of study comprising the above characteristic. तो देखो इसमें बेसिकली जो है ना ये मतलब मुगल स्कूल का कोई क्राउडेड सीन के पेंटिंग के बारे में पूछ रहा है। तो पहला बात दो उसका पेंटिंग था, एक तो जो है कृष्णा जी जो है अपने फिंगर पे माउंट गोवर्धन को लिए हैं और पूरा वृंदावन वासी को जो है वहां पर मतलब आ, उसके नीचे शेल्टर दिए, तो वहां पे भी क्राउड सीन की बात हो रही है। और एक और पेंटिंग है मैरिज प्रोसेशन ऑफ दारा शिकोह, उसमें भी जो है क्राउड सीन को दिखाया है। तो पहले तो इसमें वो पेंटिंग का आप लोग नाम लिख दोगे, ठीक है, उसके बाद उसका मतलब जो आर्ट वर्क है और जो आर्टिस्ट है उसका नाम लिख दोगे। उसके बाद इसमें बोल रहा है ना कि जस्टिफाई भी करना है कि मतलब वो क्राउडेड सीन है, तो ये भी चीज आपको एक लाइन मेंशन करना होगा कि इसमें जो है इतना बाराती को दिखाया और वही कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धन है तो उसमें कैसे जो है वृंदावन वासियों को जो है वो शेल्टर दे रहे हैं, तो इसके थ्रू जो है ये मतलब आ, क्या है, क्राउडेड सीन पेंटिंग है। उसके बाद क्या कर रहा है, justify above the statement by describing the painting in your own words, वही बेसिकली वही बात है। तो बेसिकली यहाँ पर आप लोग नेम ऑफ द आर्टिस्ट और जो आर्ट वर्क है उसका नाम दे दिए, उसके बाद उसका डिस्क्रिप्शन आप लोग अच्छे से लिखना। साथ में जो है ना इसमें जो है ना आप लोग ये भी पॉइंट और ऐड करोगे कि इनके पीरियड का वो पेंटिंग था और साथ में उसका मीडियम क्या था और टेक्निक क्या था, ये चीज जरूर मेंशन आप लोग कर देना। और डिस्क्रिप्शन में तो आप लोग मेंशन करोगे ही ये पेंटिंग था, इसमें इतना क्राउडेड सीन यानी कि इतना ह्यूमन फिगर दिखाया गया था, बाराती थे, अगर वो वाला मैरिज प्रोसेशन वाला लिखोगे या फिर कृष्णा लिफ्टिंग वाला लिखोगे तो वृंदावासी वृंदावन के वासी जो थे उनको दिखाया गया। तो बेसिकली ये भी एक हो गया आपका। और उसके बाद हम लोग का सी जो है इसमें क्या पूछ रहा है, तो देखो write an essay on revivalism of Indian art during mid century. तो ये जो बंगाल स्कूल के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, तो मैं मतलब बंगाल स्कूल में जो है ना मैंने बताया था कैसे आर्ट को रिवाइव किया गया था, ब्रिटिशर के अगेंस्ट में ये एक मूवमेंट के रूप में चला था। तो बेसिकली जो ओरिजिन एंड डेवलपमेंट जो आप लोग पढ़े हो ना बंगाल स्कूल में, उसी को यहाँ पर आप लोग लिख देना, ठीक है। और उसमें उसके बाद उसके बाद इसमें और पूछ रहा है इवोल्यूशन, हाँ देखो यहाँ पर आ ही गया पॉइंट, देखो evolution of Bengal school of art and its role in promoting the spirit of nationalism, basically यही। इसमें आप लोग अवनींद्रनाथ टैगोर, ईबी हैबेल, सारा चीज मैंने पढ़ाया है ओरिजिन डेवलपमेंट में। सिंपली समझो मैंने जो बंगाल स्कूल में ओरिजिन एंड डेवलपमेंट पढ़ाया है अपने लैंग्वेज में आप लोग समझ लिए होंगे, अपने लैंग्वेज में यहाँ पर लिख दोगे, ठीक है। वहां पर उसके बाद क्या पूछ रहा है, the role of Indian artist towards freedom movement, वही बात की जा रही है। अवनींद्रनाथ टैगोर के बारे में थोड़ा सा लिखोगे, ये सारा चीज लिखोगे। उसके बाद क्या पूछ रहा है, symbolic meaning of our national flag, मतलब नेशनल फ्लैग में हम लोग के जो भी चीज अशोक चक्र है, रेड कलर है, ग्रीन कलर है, इन सारी का क्या सिग्निफिकेंस है वो चीज लिखना है, ठीक है। तो दैट्स ऑल, ये आपका होता है सैंपल क्वेश्चन पेपर। चलिए कुछ जो मैंने बोला था एनालिसिस जो करेंगे लोग लास्ट में, और जो प्रीवियस ईयर और जो अभी ईयर के अकॉर्डिंग मैं वीडियो lecture ला रहा हूं उन सब के बारे में हम लोग आगे डिस्कस करते हैं और इस वीडियो lecture को खत्म कर लेते हैं। तो फर्स्टली तो थैंक यू आप लोग को वीडियो को पूरा लास्ट तक देखने के लिए। अब यहाँ पर हम लोग बात करते हैं कि कौन पार्ट से जो है मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन आया है, ठीक है। तो देखो पहला बात हम लोग यूनिट वन की बात करते हैं, तो सिर्फ यूनिट वन ही ऐसा एक यूनिट है जिसमें आप लोग को सब स्कूल के भी बारे में पढ़ना है, एक एक्स्ट्रा टॉपिक है। वही यूनिट टू और थ्री में सब स्कूल ही सब की कोई बात नहीं है, पीरियड वगैरह की कोई बात नहीं है, ठीक। तो राजस्थानी और पहाड़ी स्कूल में अगर आप लोग ज्यादा से ज्यादा मार्क्स ग्रैब करना चाहते हो तो पहले तो राजस्थानी जितना भी पेंटिंग्स है पांच है शायद, और पहाड़ी दो पेंटिंग, टोटल सात पेंटिंग को आप लोग अच्छे से पढ़ोगे। उसके बाद इनका ओरिजिन एंड डेवलपमेंट और मेन फीचर देखोगे। लास्ट में बहुत टाइम, सफिशियंट टाइम बच जाए तो सब स्कूल को ऊपर ऊपर से आप लोग देखोगे, ठीक है। बस ऊपर ऊपर से देख लोगे, इससे ज्यादा क्वेश्चन आज तक नहीं आया और सैंपल पेपर में देख ही लो कितना क्वेश्चन है, बिल्कुल नहीं आया सब स्कूल से, तो ये चीज आपको ध्यान रखना। अब बात आती है यूनिट टू में।
सेम वही कॉन्सेप्ट पेंटिंग्स पे आप लोग को मुगल पेंटिंग्स जितना भी है चार है और डेक्कन पेंटिंग्स दो है, उस पे ही आपको ज्यादा ध्यान देना है। ओरिजिन एंड डेवलपमेंट, ठीक है, दोनों में देखना है आपको, और उसी तरह मेन फीचर भी देखना है। इसमें तो सब स्कूल का कोई बात ही नहीं, लेकिन मेन जो है इसमें भी जो पेंटिंग्स है उस पर ज्यादा ध्यान देना। अब बात आती है यूनिट थ्री में, तो इसमें तो पहला आप लोग का आ जाता है बंगाल स्कूल ऑफ, तो उसमें जो है उसका ओरिजिन और डेवलपमेंट पार्ट है उसको मोस्ट इंपॉर्टेंट आप रखना, उसमें से क्वेश्चन आना ही आना है एक क्वेश्चन। उसके बाद उसी तरह बंगाल के कुछ पेंटिंग्स और उसके मेन फीचर्स आपको अच्छे से पढ़ना है। उसके बाद modern trends in Indian art में जो है आपको ग्राफिक्स, स्कल्पचर और पेंटिंग्स पूरा पढ़ना है। तो बेसिकली यहाँ पर मैं, मैं रिड्यूस क्या कर रहा हूँ, तो यूनिट वन से जो है सब स्कूल जो है पहाड़ी और राजस्थानी का, उसको आप लोग को अगर नहीं पढ़ना चाहो तो छोड़ सकते हो, बस थोड़ा थोड़ा पढ़ लेना, ठीक है। तो बेसिकली यही, मतलब मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन 90% जो क्वेश्चन होगा आपका आर्ट वर्क या फिर पेंटिंग्स हम लोग पढ़ रहे हैं तो पेंटिंग्स, ग्राफिक्स पढ़ेंगे लोग तो ग्राफिक्स और स्कल्पचर पढ़ेंगे लोग तो स्कल्पचर। तो आर्ट वर्क से जो है मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन आएगा, ठीक है। और उसी में यूनिट थ्री में एक चीज छूट गया, नेशनल फ्लैग, आधा घंटा का Video lecture है, उसको तो पढ़ ही लेना, वो गारंटी उससे तीन नंबर का क्वेश्चन आएगा, तीन नंबर आपका रखा हुआ है, तीस मिनट देगा टाइम, पूरा आपका वो फ्लैग वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ अगर आपको ये Video lecture अच्छा लगा हो तो जरूर इसे एक लाइक करिएगा। जो लोग कंफ्यूज हैं, परेशान हैं, फाइन आर्ट समझ में नहीं आ रहा, उनको मेरा प्लेलिस्ट जरूर शेयर करिएगा। प्लेलिस्ट जाके डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हूँ, चैनल में भी जाके देख सकते हैं। और comment में कोई भी क्वेरी हो आप लोग पूछ सकते हैं। नोट्स और लाइव क्लास के लिए मैं डेडिकेटेड Video lecture लाऊंगा जल्दी, उसके लिए घबराना नहीं है। सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज इसके बाद नया वीडियो lecture पहाड़ी स्कूल ऑफ मिनिएचर पेंटिंग पे मैं थोड़ा सा अपडेटेशन के साथ लाऊंगा। और बेल बटन प्रेस कर दीजिएगा, जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए। So bye bye.